इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद है हरप्रीत कौर, पंजाब से इन्होंने हमें कॉल किया है, सुआगत है कारिक्रम में आपका, बताईए आपके साथ किस तरह की परिशानी है हरप्रीत जी बताएं हलो जी बताएं जावस्कार जी बताएं, सवाल पूछें हमने यह पूछना था कि जयतून का तेल आज़ा जयतून का सिर्का यह जिनको डाइबटीज है यह पेट की समस्या है, यह लीवर में प्राबलम है, यह कॉलिस्टॉल बढ़ा है, यह हार्ट की प्राबलम है इस सब लोग ले सकते हैं, दिन में एक या दो बार छोटे चाय के चमच, तीस पूजीने कहते हैं, पानी में मिला करना है जरा तेज होता है, तो एक गिलास पानी में तीन चोटे चाय के चमच मिला के, एक या दो बार ले से डाइबटीज को भी कंट्रोल होना मुम्किन है और इसी के साथ इन दौर से एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, वर्मा जी ने हमें कॉल किया है, वर्मा जी पूछे अपना सवाल जी मेडम नमस्कार नमस्कार जी अकिम साम अस्लाम अलेकुम वालेसलाम मैंने से पूछे उप रागी, तो जो तप्रिस्तान हो यह उननाब है। इन एंको एसे पिसमे की बोर्स हरीके हैं? ठीक है हाँ देखे उन्नाप की में बहुत बारीक सी गुटली होती है उन्नाप तो एक बेर है जो इरानी बेर को उन्नाप कहते हैं जो सुख रंग का होता है उसे बारीक सी गुटली होती है वो निकाल दे और इसको सपिस्तान को भी पीशिये उन्नाप को भी पीशिये और अलसी को भ भी वाली होती है, हमारे किचन के गरम मसालों में, इनको 30 ग्राम मिलाकर और ये सब 100-100 ग्राम लेकर पाउडर बनाएं, और आराम से इस्तेमाल करें, आपको फाइदा वोमकिन है. एक और दर्शक है, सुमन जी ने हमें कॉल किया है, सुमन जी अपना सवाल कर सकती हैं? हाँ, हम कॉम्पेट में हमाई दर्द बना रहता है, जी. कब से है सुमन जी, आपको दर्द और क्या डॉक्टर कहते हैं? डॉक्टर तो बोलते हैं कि गैस बनती, मतलब गैस बताते हैं. ठीके, गैस, कब्स, एसिडिटी, अपच, खाना हजम न होना, कब्स, बावासीर, लीवर का प्रबलम, इन सब के लिए एक बड़ा काम्याब नस्खा मैं आपको देता हूँ, लिख ले तो, ये नस्खा आपका हुआ, नहीं लिखा तो गलती भी लग सकती है. देखिए, सबी महिलाएं जानती हैं कि मेथी कदाना, हर किचन में ही होता है अक्सर, ये पांच सो ग्राम लें और इसको पाउडर बनाएं, अपने घर पे, पिसा पिसा है लाना ठीक नहीं है, मिलावट बहुत होती है, पांच सो ग्राम मेथी, और एक नमक आता है, जिसे ज जबान में जैतून का नमक, और हिंदी में जैतून का रसायन, और इंग्लिश में अस्टेक जैतून, ये देखने में बिलकुल नमक जैसा है, लेकिन नमकीर नहीं होता, इसमें सो या डेर सो ग्राम मिला दीजे, और इसको पाउडर को आदा आदा चमच, छोटा चाय का चम काने से पहले या बाद में, आप देखेंगे के आप बहुत जल अच्छे हो जाएंगे, और देखिए, इसको पूरा खतम कर लेना, अकसर हम फाइदा होने के बाद छोड़ देते दवा को, ये खतम कर लिया तो ये बीमारी दुबारा उत्पन नहीं होती, और चलिए उतर प जी जी बताएए काशी राम जी, कितनी उमर है काशी राम जी, कितनी उमर है काशी राम जी, एकत्री साल उमर है आगे आगे तो बाल उड़ रहा है, आज, नजला तो नहीं रहता आपको, नजला रहता आप दुखाम पूरा है, जी, ठीक है, तीकि नजले की वज़े से, इन इसको जादा दिन रहता है, उसके बालों पर, उसकी आँखों पर, उसके दातों पर या उसके कानों पर असर छोड़ के जाता है, कोई कम सुनने लगता है, किसी के बाल गिरने लगते हैं, किसी के दात कमजर हो जाते हैं, तो उसका इलाज करिए, उसके इलाज के लिए एक घर से पीपले मिला कर पाउडर बनाएं और एक चमश स्वा एक चमश शाम खाएं पांच शे महीने खाएं तो आपको फाइदा मुमकिन है अगर आप दवात के तोर पर लेना चाहते हैं तो माजून आर केर माजून आर केर सुबा शाम खाली पेट और रात को सोते समय गरम पानी स लिए बहुत फाइदेबंद है मैं भी पीता हूँ और बाल आपके सलामत रह सकते हैं अगर आप यह अमल करते हैं पर चले इसी के साथ मीना जी हर्याना से जुड़ गई है उनसे हम बातचीत कर लेते हैं जी मीना जी प्रश्न कीजिए आपकी दवा पहुंच गई है हां जी आपकी समस्या क्या है कौन सी दवा मंगवाई है आपने और क्या जानना चाहती है अब आप जी ठीक है मीना जी यह काला गॉंद पॉडर बना लिए पहले कूटी है फिर इसे ग्राइंडर में पॉडर बना लिजे और एक चुटकी या दो चुटकी सुबा और शाम खाने के बाद बगएर चर्बी के दूस से पानी से या जूस से आप लेना शुरू करें पांच दिन साथ दिन सबर करना यह औरिजिनल रो मैटेरियल है और यह जो है आपकी बीमारी को खतम करने की ताकत रखता है इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर सतीज जी ने हमें कॉल किया है सतीज जी क्या सवाल है आपका जी पहले के मैं पहला है अदाब करता हूं डक्र करते हैं तो फिलिवान जापको अदब जी बताएं यह एक मैने से ट्राही कर रहा है यह आपको पहली बार लगा ते अच्छा बताईए क्या सवाल है कि कटना जाय पहले आप अपना सवाल बैत बता दिजे हाँ जी मैं पहले हैं जो चट्छा चट्छा जो बागा आते हैं पर इनमें अच्छी भी होती है तो है ठीके कब से हैं और किस मर्ज यह मर्ज किस आयू के आदमी को है अच्छा आप डॉक्टर है भाई भाई ठीके डॉक्साब रखिए कैपसूल पी केर पी फोर पटना यह एक ऐसी रिसर्च है के जिससे मुझे बहुत खुशी होती है के यह सुराइसिस का दुश्मन है बवसीर का दुश्मन है कैपसूल पी केर और इसकिन प्राबलम इंफेक्शन किडनी की प्राबलम जो इसमें करिटेनाईन बढ़ जाता है यह गंदगी बढ़ जाती है और हमें डायलेसिस कराना पड़ता है यह उसको भी अच्छा करता है और लीवर के लिए बहुत अच्छा है हमारे जिसम में जो चीजें कम या जादा होती है जिनकी वज़े से हम बीमार पड़ते हैं उनको जरूरत के मताबिक करता है तो कैपसिल P&K आप दो टाइम लिया करें खाने पाद आप देखेंगे olate कि इसमें टायम लगता है किसी को दोब तीन महीने लगते हैं किसी को साथ आट महीने भी लग जाते है लेकिन पहले महीने में असर ज़रूर होने लगता है सुराइसिस वाला मरीज को चाहिए कि नाखून से सुराइसिस को ना खुजाए जब खुजली हो तो सहला लें और जब ये काम करने लगता है तो उन्हें सुखा देता है सुराइसिस के दानों को और उस पर तेल लगा लिया करें उन्हें अपना गिरने दे खुरंड को नाखून से नोच करना यानि नाखून से ना नोच है तो आपका ठीक होना मुम्किन है एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है उनसे बातचीत करते हैं जानते हैं उनकी समस्या क्या है हलो नमस्कार जी नाम बताएं कहां से बोल रहे हैं और समस्या बताएं नमस्कार जी नमस्कार जी हम आपको बहुत साफ तरीके से नहीं सुन पा रहे हैं एक बार फिर से पताएं अर्जुन सिंग कहां से बोल रहे हैं जी सवाल क्या है आप हाथ पाउं दुखते हैं जितना मैं समझ पाई हाँ गोर से सुनिए जनाब आपकी आवाज में बड़ा डिस्टर्ब है मेरी आवाज अगर आपको साफ आ रही है तो समझ लीज़े के एक गोंद है जिसे काला गोंद कहते हैं और गोंद सिया हम लोग कहते हैं गोंद सिया सिया माने काला है गोंद सिया एक ऐसे रो मेटरियल है कि अगर असली कहीं मिल जाए तो आदा आदा गिराम सुबा शाम खाने के बाद खाने से किसी भी किसम के हाथ पेर का जोड का दर्द नसों का दर्द बोड़े का दर्द कामर का दर्द खतम होना मुम्किन है लेकिन सबर वालों के लिए पांच साथ दिन बात फाइदा शुरू करता है और ये सो ग्राम भी मिल जाए तो अपने खतम होने से पहले रोग मुक करने की सलाईयत रखता है ये असली मिलना चाहिए डखली बहुत मिलता है बहुत कड़वा होता है लेकिन मैंने अपनी जिन्दगी में ऐसी काम्याब रो मेटेरल कभी नहीं देखा कौर दर्शक है सीतापूर से हमें कॉल किया है गौरव जी ने गौरव जी सुवावत है कारिकरम में सवाल कर सकते हैं मुझे क्या खासी काफी रहती है काफी लंबे समय से रहती है जी और थोड़ा बहुत ही बलगम आता है ना मरला सूकी भी नहीं है हलका बलगम है और लंबा समय हो गया है मैं टीवी भी चेक करवा चुका हूँ कुछ नहीं है इंफेक्शन कुछ डॉक्टर ऐलोपेटिक में बताए इंफेक्शन है बाकी ज्यादा कुछ नहीं बताए जी एज बता दीजे गौरव साब आप अपनी एज बताईए और बहुत आसानी से आप अच्छे हो सकते हैं तो देखिए मैं आपको घरे ले नसका बताता हूँ आप कहेंगे तो तबा भी बताता हूँ जो आपको आसानी से मिले वो लें असली दवाइएं खरीदें देखिए लिसोडा सब लोग जानतें लिसोडा क्या है नहीं तो अलसी सो गिराम उननाब सो गिराम ये आप इन सो सो गिराम लेके इसमें अपने किचल से तीस गिराम पीप लें मिलाकर पाउडर बनाएं और एक चमस स्वा एक चमस शाम गरम पानी के साथ लें और एक दिन में पाच बार गरम पानी पी आप देखेंगे कि आप देखते दे आपकी खांसी आपसे रुखसत हो गई आए एक और दर्शक हमारे साथ जोड़े हैं उनसे हम बातचीत करते हैं जानते हैं उनकी समस्या क्या है अलो नमस्कार जी नाम बताएं जी उमेश बात कर रहो हुए उमेश जी बताएं क्या समस्या है आपके साथ जी बताएं का नाम एक बार फिर बताएंगे जी उमेश जी आपकी उमर कितनी है परिशानी मुझे चार साल से थी आपका राम तो हो गया है तब यह तो है आदा राम हो गया है जी आप यह बताएंगे आप यह शिकायत कर रहे हैं जी बताएंगे कि किने लंबा चलेगा भी अरे देखिए चार साल से आप दवाएं खा रहते हैं उमेश जी और युनानी ने आदा फाइदा एक महीने में कर दिया तो आपको शिकायत नहीं होनी चाहिए आपको खुश होके बात करनी चाहिए तो देखिए अगर आदा फाइदा हो गया है अगर पूरा फाइदा भी हो जाए ना दो महीने में आपका रिजल्ट ऐसा आएगा कि आदा फाइदा एक महीने में आदा फाइदा एक महीने में पूरा हो जाए तब भी दो-तीर महीने दवा और खाना, आप मेरी बात को अगर तवज्ज़ नहीं देंगे तो आपको फिर से यह द्धादा जाएंगे, तो जिसको भी जल्दी फाइदा हो जाता है, किसी किसी पर भगवान की बड़ी किर्पा होती है, उसको जल्दी फाइदा हो जाता है, तो मैं सबसे बार-बार कहता हूं कि आपको दवा का कोर्स करना है, चार या पाँच महीने. अब देखिए, जहां चार साल से दूसरी दवाएं खा रहे थे, वहां एक महीने में आदा फाइदा हो गया, लेकिन इनके लेज़े में शिकायत है, तो ये ऐस इसे भी लोग होते हैं कि शिकायत कर देते हैं, आदा फाइदा तो हम बहुत बड़ा फाइदा मानते हैं, एक महीने में दस बीस परसेंट फाइदा होता है, तो आप खुब शुकर वाले बनिये, भगवान का शुकर करें, हमारे लिए भी दूआ करें, और इत्विनान रखें आप तो अगले महीने ही ठीक हो सकते हैं, लेकिन दवा छोड़नी नहीं है, तीन-चार महीने और खानी हैं, अगर आपको पूरा फाइदा चाहिए